दोस्तों प्लंबिंग में आज तक का ये सबसे अनोखा वीडियो बनने वाला है। ये आप पहली बार देखोगे यूट्यूब फेसबुक में, इससे पहले इस तरीके का वीडियो आया ही नहीं है। इसका कंसील फिटिंग का वीडियो हम एक साल पहले ही पोस्ट कर चुके हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहां से आप जाकर देख सकते हो। अब चलिए आपको हम washroom एरिया में लेके जाते हैं। यही होने वाला है प्लंबिंग का सबसे अनोखा काम। यहाँ पर देख लीजिए आठ बॉडी जेट लगा है। यही बॉडी जेट जो है कंसील्ड में कुछ इस तरीके का था और ये भी वीडियो हम पोस्ट कर चुके हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जाकर देख सकते हो। लेकिन उससे पहले ये वीडियो पूरा जरूर देखिएगा, लाजवाब होने वाला है। ऊपर तो शावर फिटिंग हो चुका है, यहाँ पर चलिए हम बॉडी जेट और डिजिटल कंट्रोल वाल्व लगाते हैं और इसका पूरा प्रोसेसिंग आपको हम दिखाते हैं। यहाँ पर देख लीजिए आठ बॉडी जेट है, उसमें आपका चार ओपन रेंज जेट है। यही रेंज जेट में आपको एक चीज़ बताने वाले हैं, वो आप देखिएगा। और यहाँ पर देख लीजिए चार मिस्ड जेट है। ये मिस्ड जेट जो है आपका पानी बहुत ज़्यादा सेव करता है। लेकिन ये ब्लैक कलर का जो जेट देख रहे हो ना, यहाँ पर देख लीजिए इसका कलर निकल चुका है। इसमें फ्लांच नहीं आ रहा था, इसलिए हमें कलर निकालना पड़ा। ऐसा क्यों करना पड़ा? क्योंकि ये कोटिंग वाला बॉडी जेट है। एक चीज़ यहाँ बताएंगे, आप कोई भी नल लेते हो, बॉडी जेट हो, स्पाउट हो, शावर हो, आप मैट फिनिश लीजिएगा कोटिंग वाले से बचकर, क्योंकि कोटिंग वाला जो है वो एक शाइनिंग अच्छा नहीं देता जितना मैट फिनिश देता है। कोटिंग मतलब आप जो नल लेना चाहते हो उस तरीके का कलर किया जाएगा नल के ऊपर, नल का कलर पहले से दूसरा है और किया जाएगा। मैट फिनिश मतलब मैट फिनिश पहले से बना हुआ आता है कंपनी से, तो वो उड़ता नहीं है और उसका चिकनाई बहुत ज़बरदस्त होता है, मतलब शाइनिंग और फिनिशिंग। अब यहाँ पर चलिए हम बॉडी जेट को फिटिंग कर लेते हैं। ये जो बॉडी जेट है हमारा कोटिंग वाला है, इसमें हम पाना पकड़ाएंगे, कुछ भी पकड़ाएंगे, वो जो है ना वहाँ पर कुछ अजीब सा दिखेगा, वो कलर निकल जाएगा, बहुत थोड़ा बहुत गंदा दिखता है। इसलिए बोल रहा हूँ हो सके तो कोटिंग से बचकर मैट फिनिश में जरूर जाइएगा। अब हमारा बॉडी जेट जो है सभी का सभी फिटिंग हो चुका है। टेलीफोन शावर, स्पाउट, ऊपर ओवरहेड शावर और रेन शावर, ये सारा चीज़ फिटिंग हो चुका है। अब हमें Anthem Digital में जाना पड़ेगा और यहाँ पर डिजिटल सेटिंग करना पड़ेगा और डिजिटल Anthem valve को हमें बाहर भी निकालना पड़ेगा। तो ये सिचुएशन है, ये अगर कभी भी आप फिटिंग करते हो तो इस तरीके से फिटिंग करिए, आप इसे निकाल पाए, क्योंकि इसमें केबल सेटिंग करना पड़ेगा या फिर वैसा पोजीशन में रखना पड़ेगा। और ये है आपका Anthem digital control valve, मतलब ये एक रिमोट है। इसका प्राइस देख रहे हो एक लाख दस हज़ार रुपया। हमारे लिए तो भाई साहब ये अमाउंट पहाड़ों जैसा है। इसके अंदर बस एक छोटा सा रिमोट निकल रहा है जो काफ़ी डिजिटल है ये वाला, और इसमें एक क्लैंप आता है पीवीसी वाला जो हमारा डिजिटल बल्ब को स्ट्रॉन्ग करके हैंगिंग करके रखने वाला है, इसके अंदर फिटिंग होगा। और ये स्क्रू दिया है साथ में और इतना लंबा केबल दिया है। यही केबल जो है आपका डिजिटल बल्ब के साथ आपका डिजिटल कंट्रोल बल्ब में दोनों में साथ में सेटिंग रहेगा। इसमें आपको एक पाइप छोड़कर रखना पड़ेगा जैसे कि हम छोड़कर रखे थे। अगर नहीं छोड़ोगे पाइप तो बाद में दीवार तोड़ोगे। बाकी सर जी जब तक हम केबल का काम कर रहे हैं तब तक वीडियो को लाइक कर दीजिए और यूट्यूब चैनल को subscribe करिए और फेसबुक पेज में देख रहे हो तो फेसबुक पेज को फॉलो जरूर करिए और वीडियो को आपकी तरफ से एक शेयर जरूर करिए अगर दिल इजाज़त करता है तो। बचा हुआ केबल एंथिम बल्ब के साइड फेंक दिया और पाइप के अंदर जितना केबल जाना चाहिए था उतना हमने डाल दिया। अब चलिए हम रिमोट लगाते हैं। रिमोट का ये क्लैम्प को आपको एक सिस्टम दिखाता हूँ, देख लीजिए ये लॉक इस तरीके से आपका हो जाएगा। यहाँ पर आप छोटा सा छिंदा देख रहे हो होल, उसे आपको प्रेस करके इसे दबाना है और दबाने के बाद आपको फिर से अगर खोलना है टाइल्स के अंदर या चिपकाने के बाद तो आपको नीचे से उस तरीके से पतला कुछ डालना है और इस तरीके से आपको खींच देना है लेफ्ट साइड, तो आपका ये रिमोट निकल जाएगा। यही चीज़ आपको दिखाना था। अब चलिए हम इसका मार्किंग करके ड्रिल करते हैं और इसे हम फिटिंग कर लेते हैं। ये वीडियो अगर आप पूरा देखते हो तो आपको किसी को बुलाने का ज़रूरत नहीं पड़ेगा, आप खुद इसे फिटिंग कर लेंगे, कोई चीज़ का आपको परेशानी नहीं आएगा। इसका और एक वीडियो लाने की कोशिश करूँगा, वादा तो नहीं करूँगा, मतलब कंसील्ड और फिनिशिंग दोनों एक साथ मिलाकर एक वीडियो लाने की कोशिश करूंगा ताकि आपको वो वीडियो देखकर और भी मज़ा आए, आपको समझ में आए हाँ ये कुछ ज़बरदस्त अनोखा काम है प्लंबिंग का। आप इसे हम टाइट कर लेते हैं प्लेट को। आप उसके बाद इसे जो हम लगाएंगे उस जैक को आपको देखना है ध्यान से, उसे हमें फिटिंग करना पड़ेगा और उसे राइट साइड आपको प्रेस कर देना पड़ेगा। मतलब किस तरीके से, चलिए हम दिखाते हैं। यह है आपका प्लेट मतलब रिमोंटवा। इस रिमोंटवा में यहाँ पर एक लाइन दिख रहा है जैक में और रिमोंटवा का लाइन में भी एक जैक है। इस लाइनिंग को आपको इस तरीके से बैठा कर प्रेस कर देना है। लॉक हो गया, ये हो गया फिटिंग। आप रिमोंटवा को आपको हल्का सा लेफ्ट साइड में रख के राइट साइड में स्लाइड करना है तो ये हो जाएगा स्ट्रॉन्ग फिटिंग। आप यहाँ पर ये जो है कंप्लीट हो चुका है। आप आते हैं एंथिम में। ये जो केबल देख रहे हो ना आप, यही केबल आपका रिमोट से होकर आया है। इसका जैक कहाँ पर लगेगा, यहाँ पर देख लीजिए दो जैक का सिस्टम दिया है जिसे आपको खोलना पड़ेगा एंथिम को। उसका पार्ट को खोल के वहाँ पर जैक का सिस्टम है, दोनों में से किसी में भी एक में फिटिंग कर दीजिए, हो जाएगा। जैसे कि हम एक में फिटिंग किए हैं। और उसके बाद ये देख लीजिए ये जो है सेल है, ये ऑलरेडी फिटिंग हुआ आता है, इसे आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ दिखा दिया इसलिए अगर खुला हुआ रहता है तो आपको इस तरीके से फिटिंग कर देना पड़ेगा। और एक चीज़ है एडेप्टर, ये है आपका पावर में जाएगा, पावर सप्लाई से होकर इस एडेप्टर में आएगा और एडेप्टर से होकर आपका एंथिम में आएगा। यहाँ पर एंथिम में भी एक जैक लगा है पीछे साइड, तो आपको उस तरीके से जगह रखना पड़ेगा, उस तरीके से आपको दीवार में बैठाना पड़ेगा एंथिम बल्ब को। और इसका प्लग पॉइंट आप ऊपर भी दे सकते हो, लेकिन यहाँ पर हमारा डायरेक्ट स्विच बोर्ड में कनेक्शन हो रहा है। आप एंथिम बल्ब का बॉक्स को हम लगा दे रहे हैं, यही बॉक्स जो है आपको खोल के निकालना पड़ेगा जो जैक कनेक्शन करने के लिए। अब हमारा काम कंप्लीट हो चुका है, बस रिमोट सेटिंग का आपको ध्यान रखना है। जैसे ही स्विच ऑन करेंगे आपका डिवाइस ऑन हो जाएगा और फास्ट आपको लैंग्वेज सेलेक्ट करने के लिए मांगेगा। तो यहाँ पर जो है ये है चक्की, समझ लीजिए।
यही चक्की को आप लेफ्ट राइट करेंगे तो आपका लैंग्वेज ऊपर नीचे होते रहेगा। तो जो भी लैंग्वेज आपको समझ में आता है वो लैंग्वेज में रखिए, जैसे कि हम यूके इंग्लिश में रखा हूँ। अब जो है उसके बाद एक छोटा सा लैम्प जैसे दिखाएगा, इसे आप जैसे क्लिक करेंगे आपका सारा टैप में एक साथ पानी आने लगेगा। बस ऐसा नहीं प्रेशर नहीं आ रहा है, रुकिए सब्र करिए, सब आपको पता चलेगा। आप देखिए ऑटोमेटिकली उसके बाद यहाँ पर आ जाएगा कनेक्ट सेटअप मेथड। यहाँ पर आपको क्या करना है, कनेक्ट ऐप ऑप्शन आ रहा है और एक आ रहा है ऑन दिस डिवाइस. तो ऑन दिस डिवाइस में आपको सिलेक्ट करना पड़ेगा। उसके बाद यहाँ पर ठीक कर दीजिए और उसके बाद यहाँ पर आ रहा है टेम्परेचर। अब टेम्परेचर जो है आप अपने हिसाब से रखिए, लेकिन मैं बोलता हूँ यहाँ पर जितना भी प्रेशर आ रहा है या टेम्परेचर आ रहा है सभी में आप मैक्सिमम करके रख दीजिए। अगर ठीक नहीं लगता है तो बाद में आप थोड़ा बहुत कमा सकते हो, लेकिन मुझे लगता है पूरा ठीक लगेगा, आप सभी में मैक्सिमम करके रख दीजिएगा। टेम्परेचर सेट करने के बाद उसके बाद आ जाएगा आपका नंबर सेलेक्ट, मतलब यहाँ पर इसमें छः आउटलेट है। तो यहाँ पर आप देख लीजिए इसमें छः टोटल आउटलेट दिया है। तो इसमें हम क्या करेंगे, नंबर वन में क्लिक करेंगे। आप यहाँ पर ये जो है लैंप, इसमें आप क्लिक करिए और जिसमें पानी आएगा,
नंबर वन में से हमारा मिस्ट में पानी गिर रहा है। मैं पूरा नहा रहा हूँ अभी फिलहाल, मैं तुरंत बंद कर रहा हूँ।
मिस्ट में हमारा यहाँ पानी आया तो हम यहाँ एरो में क्लिक करके यहाँ पर बहुत सारा ऑप्शन है। यहाँ पर इस तरीके से आप क्लिक करेंगे ना आपको बहुत सारा ऑप्शन दिखेगा। जैसे कि मेरा मिस्ट वो दिखा है, लेकिन आगे भी देखता हूँ और क्या क्या है। देख लीजिए काफ़ी सारा जेट वगैरह बहुत कुछ दिया है। तो हमें यहाँ मिस्ट में जाना पड़ेगा और मिस्ट में हमें क्लिक कर देना पड़ेगा। ओके, ये मिस्ट है, ये मिस्ट में हम क्लिक कर देते हैं। टच क्यों नहीं ले रहे हैं, हाँ हो गया। अब नंबर टू में क्लिक करेंगे, सेम वैसे ही लैंप में क्लिक करेंगे, अब किस में पानी गिर रहा है वो देखेंगे। यहाँ पर देख लीजिए हमारा रेन में पानी गिर रहा है।
तो नंबर टू आपको क्या करना है, यहाँ ऑटोमेटिकली आ गया। अब उतना पानी होने के बाद ऑटोमेटिकली ऑप्शन आ जाएगा, रेन गिर रहा है। नंबर टू हमें क्या करना पड़ेगा, यहाँ रेन में देखना पड़ेगा। ये है हमारा रेन, इसे क्लिक कर लिया। अब नंबर थ्री।
सेम प्रोसेस वैसे ही आपको ये जो वाटर ड्रॉप का लोगो दिख रहा है उसमें आप क्लिक करिए। यहाँ पर देख लीजिए हमारा ओवरहेड में पानी गिर रहा है। बस ओवरहेड का लोगो देखेंगे और उसमें क्लिक कर देंगे, हो गया। नंबर फोर सेम प्रोसेस वैसे ही करेंगे, आप बॉडी जेट में से किसी में से एक में आएगा। यहाँ पर मिस्ट में हमारा नंबर फोर में आ रहा है, तो मिस्ट वाला हम यहाँ पर चेक करेंगे, जो भी मिस्ट है वो देखेंगे। और मिस्ट बॉडी जेट, तो मिस्ट बॉडी जेट भी देखना पड़ेगा। ये मिस्ट बॉडी जेट है, हो गया। नंबर फाइव, अब ये भी है हमारा बॉडी जेट ही होएगा, रेन जेट वाला। चलिए इसे भी हम रेन जेट में सेट कर लेते हैं। बाकी का बच गया छः नंबर स्पाउट। आप यहाँ पर एक चीज़ देखिए, जैसे ही वाटर ड्रॉप को आप क्लिक किए हो ना, थोड़ा देर बाद ऑटोमेटिकली ये जो है लोगो आ जाता है। आप आखिरी लोगो सेट करने के बाद यहाँ पर लिखा आएगा आउटलेट कॉन्फ़िगरेशन कंप्लीट। उसके बाद यहाँ पर क्या आएगा मालूम है, छः लोगो आएगा। तो आपको किसी भी एक में क्लिक करना है, मतलब जैसे कि हम यहाँ शावर किए हैं और एक हम यहाँ पर स्पाउट कर लेते हैं, ठीक है। तो दो क्लिक कर दिए है। आप अगर इसे हम ठीक कर देते हैं, जब भी आप जेट को ऑन करेंगे, मतलब आप डाइवर्टर को ऑन करेंगे, तो एक साथ ये दोनों में पानी आएगा, ठीक है। सेटअप कंप्लीट, इसे क्लिक कर दिए, देख लीजिए दोनों आप रेडी है ना, तो दोनों में आपका एक साथ पानी आ जाएगा पहले शुरुआत में ही। तो आपको पहले क्या करना है, स्पाउट में सेट करना है। यहाँ पर हम दो रखे हैं इसलिए ताकि आपको समझ में आए, हाँ इस तरीके से रखेंगे तो हम गीला हो जाएंगे, सिर्फ हमें स्पाउट में रखना है ताकि हम गीला ना होए। अभी आप गर्म ठंडा पानी इस हेड से ले सकते हो। ये जो हेड है अब इसे घुमाएंगे ना
तो आपका देखिए यहाँ पर टेम्परेचर डाउन हो रहा है और कितना डिग्री टेम्परेचर आपको चाहिए वो भी यहाँ पर दिखा रहा है। तो इस तरीके से आप ले सकते हो। जैसे कि अभी ठंडा का है, ये प्रेशर देख लीजिए।
ठीक है, अब यहाँ पर क्या करेंगे हम, अब यहाँ पर मैं बॉडी जेट में लेता हूँ, ये होगा।
यहाँ पर स्पाउट को अप करके हम सिर्फ बॉडी जेट लेते हैं और बॉडी जेट का यहाँ पर प्रेशर देख लीजिए।
मिस्ट भी ले सकते हैं। इसमें क्लिक करना है आपको और यहाँ पर।
आप मिस्ट के साथ बॉडी जेट दोनों एक साथ भी ले सकते हो।
होगा बॉडी जेट और मिस्ट ये दोनों जो है आपका एक साथ आएगा। ठीक है, एक साथ आप सभी का सब ले सकते हो। हाँ, फिर यहाँ क्लिक करो, आप मिस्ट ले लिया। आप जो है आप ओवरहेड जो है हमारा ये है, इसमें भी आएगा पानी। तो एक साथ में सब में आएगा तो पानी का प्रेशर जो है वो बहुत कम हो जाएगा।
तीनों का तीन चालू है इसलिए प्रेशर ऐसा है। अब देखिए सिंगल चालू करते हैं, कितना प्रेशर देख लीजिए। एक साथ सभी ऑन करने के बाद देख लीजिए किस तरीके का प्रेशर मिल रहा है।
अब मैं इसे एक में करता हूँ। अब चलिए मैं रेन में रखता हूँ, ऊपर वाला रेन बस हाँ।
अब हम रेन के साथ बॉडी जेट ऑन करेंगे, किस तरीके से पानी आ रहा है वो हम देखेंगे। आखिर में एक चीज़ बताना चाहूँगा, अगर आपका सेटिंग कुछ भी गलत हो जाता है तो आप उसे फिर से ठीक कर सकते हो, कोई घबराने की बात नहीं है। छोटा सा है वो भी हम दिखा देंगे। बाकी ये जो कंट्रोल हब देख रहे हो, इसमें जो है ना मिडिल में आप प्रेस करेंगे, एक बार प्रेस करेंगे आपका ऑफ हो जाएगा और एक बार प्रेस करेंगे आपका डायरेक्ट ऑन हो जाएगा, मतलब पानी डायरेक्ट आने लगेगा। ठीक है, अब अगर आपका सेटिंग गड़बड़ हुआ तो आपको क्या करना है, यहाँ पर लेफ्ट साइड में एक होम जैसे घर के जैसा लोगो जैसा दिखा रहा है, देख रहे हो आप कहाँ पर, इस साइड देख लीजिए, इसमें आपको क्लिक करना पड़ेगा। उसके बाद सेटिंग में क्लिक करना पड़ेगा, उसके बाद इस चक्की को आपको इस तरीके से घुमाना है और यहाँ पर देख लीजिए फैक्ट्री रीसेट है, इसे आप क्लिक करिए, ठीक करिए, उसके बाद फिर से राइट कर दीजिए, पूरा बिल्कुल नया हो गया। आप फिर से नया से सेटिंग कर सकते हो। बाकी सर जी वीडियो पसंद आया तो रिक्वेस्ट है आपसे लाइक कमेंट और वीडियो को शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लीजिएगा। फिर मिलने की कोशिश करूँगा आप लोगों के साथ, आप लोगों के पास किसी दूसरे टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।